Advanced structure for spoken English, अंग्रेजी बोलने के लिए सबसे जरूरी शब्द सीखें। के बगल में नेक्स्ट टू, चुका होता वुड हैव, पहनना पुट ऑन, उतार चढ़ाव अप्स एंड डाउन, से रहा है हैव बीन, जहां तक सो फार एज, के बजाय इनस्टीड ऑफ। इस तरीके से कई सारे शब्द हैं जो अंग्रेजी बोलने में सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाता है। तो चलिए सीखते हैं। Man of letters, man of letters का मतलब होता है विद्वान आदमी। आप जैसे बोलते हैं स्कॉलर, विद्वान बोलते हैं, उसी तरीके से आप मैन ऑफ लेटर्स का मतलब होता है विद्वान आदमी। इसका प्रयोग आप एक ऑब्जेक्ट के रूप में कर लेंगे, जैसे सब्जेक्ट, वर्ब और इसके बाद आप मैन ऑफ लेटर्स का प्रयोग सेंटेंस में करेंगे। अमन विद्वान आदमी बनना चाहता है, तो सेंटेंस बनाएंगे Aman wants to become, Aman बनना चाहता है, मैन ऑफ लेटर्स मतलब विद्वान आदमी बनना चाहता है। अल्बर्ट आइंस्टीन विद्वान आदमी थे, तो सेंटेंस बनेगा Albert Einstein was man of letters. तो इसी तरीके से आप सेंटेंस कई सारे बना सकते हैं विद्वान आदमी के लिए। हिदर एंड दिदर, इसका हिंदी मतलब है इधर उधर। इससे बोलते हैं वो इधर उधर घूमता रहता है, तुम इधर उधर दिन भर करते रहते हो, तो वहां पर हिदर एंड दिदर का प्रयोग करते हैं। सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगा, उसके बाद हिदर एंड दिदर होगा। सेंटेंस देखते हैं, इधर उधर मत जाओ, तो सेंटेंस बनाते हैं don't go hither and thither, इस तरीके से बोलेंगे। रमेश इधर उधर बाइक से जाता रहता है, Ramesh keeps on going, Ramesh जाता रहता है, hither and thither by bike, इधर उधर बाइक से। आप चाहे तो गोइंग के बाद ही आप बाय बाइक को यहाँ पर आप लगा सकते हैं और सेंटेंस के लास्ट में आप हिदर एंड दिदर का प्रयोग करेंगे। बच्चा इधर उधर घूमता रहता है, the child walks hither and thither. कोई काम करता रहता है तो आप शायद यहाँ पर वर्क्स के जगह पर आप कर सकते हैं कीप्स ऑन वॉकिंग, इस तरीके से कि the child keeps on walking hither and thither. इसी तरीके से आप सेंटेंसेस कई सारे बना सकते हैं। A lame excuse, a lame excuse का मतलब है असंतोषजनक बहाना, ऐसा बहाना जो कि संतोष न हो, मतलब बिलीव ही नहीं हो कि वो मतलब सही बोल रहा है।
तो सेंटेंस होगा सब्जेक्ट वर्ब अ लेम एक्सक्यूज। सिर दर्द अनुपस्थिति के लिए और संतोषजनक बहाना है। मतलब अगर कोई, अगर आप किसी को बोलते हैं कोई काम करने, वो कहता है नहीं मैं नहीं कर पाऊंगा, मेरा सिर दर्द करता है। मतलब सिर दर्द करना एक और संतोषजनक बहाना है कि लगभग लोग बहाना इस पे बनाते हैं, मतलब इस पर लोग विश्वास नहीं करता है कि सच में ऐसा है। तो सेंटेंस बनाते हैं, headache is a lame excuse for absence. Ramesh ने असंतोषजनक बहाना बनाया। रमेश मेड, रमेश बनाया, अ लेम एक्सक्यूज एक असंतोषजनक बहाना, यह एक स-, अ, असंतोषजनक बहाना किया, ऐसे भी बोल सकते हैं, फिर भी आप मेड का प्रयोग कर सकते हैं। अप्स एंड डाउन, इसका मतलब है उतार चढ़ाव। सेंटेंस देखते हैं, जैसे कि उसने कई सारे उतार चढ़ाव देखा है, तो सेंटेंस बना सकते हैं कि he has been many ups and down, he has seen, उसने देखा है, मेनी अप्स एंड डाउन, कई सारे उतार चढ़ाव। इसी तरीके से जिंदगी में बहुत सारे उतार चढ़ाव आते रहते हैं या आते हैं, तो बोल सकते हैं many ups and down come in the life. तो सेंटेंस कितना अच्छा है, कितना आप इजी तरीके से आप बना सकते हैं। रवि ने कई सारे उतार चढ़ाव सहन किया है, तो रवि हैज टॉलरेटेड, रवि सहन किया है, मेनी अप्स एंड डाउन, कई सारे उतार चढ़ाव, इस तरीके से बोल सकते हैं। अगला है सो फार एज, और इसका मतलब है जहां तक। जैसे आप बोलते हैं जहां तक, तो वहां पर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसे so far as plus clause, जैसे सेंटेंस बनाते हैं कि जहां तक मैं जानता हूं वो बहुत ईमानदार है, तो सेंटेंस बनाते हैं so far as I know, जहां तक मैं जानता हूं, ही इज सो ऑनेस्ट, वो बहुत ईमानदार है। जहां तक मैं जानता हूं सुरेश पढ़ने में बहुत तेज है, तो सेंटेंस बनाते हैं so far as I know, जहां तक मैं जानता हूं Suresh is so intelligent in studying, Suman पढ़ने में बहुत तेज है। इस तरीके से आप बोल सकते हैं। जहां तक पैसे की बात है मैं तुम्हें दूंगा, जहां तक, तो इसके लिए आप बोल सकते हैं सो फार एज या एज फार एज, लेकिन ज्यादातर लोग एज फार एज का ही प्रयोग करते हैं। सो फार एज का प्रयोग ज्यादातर नेगेटिव सेंटेंस में किया जाता है, लेकिन spoken english की अगर मैं बात करूं तो उसमें सभी के साथ होता है। तो सेंटेंस बनाएंगे as far as money is concerned, जहां तक पैसे की बात है, आई विल गिव यू, मैं तुम्हें दूंगा। तो सेंटेंस आप बड़े ही आसानी से इस तरीके से आप बना सकते हैं। I hope you are getting this one. All the while, all the while का मतलब होता है हर वक्त या हर समय। जब भी आप बोलना चाहते हैं हर वक्त या हर समय, आप वहां पर इसका प्रयोग कर सकते हैं। जैसे सेंटेंस बनाते हैं कि सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, उसके बाद लास्ट में ऑल द वाइल का प्रयोग करते हैं। जैसे हर वो हर वक्त मोबाइल चलाता रहता है, तो वो हर वक्त मोबाइल चलाता रहता है, तो सेंटेंस बोल सकते हैं कि he keeps on using a phone all the while. तो सेंटेंस कितना आसानी से आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। रवि हर वक्त खेलता रहता है, तो सेंटेंस बनाते हैं Ravi keeps on playing all the while. That is very easy to use in spoken English in daily use. Just you need to understand that how to use on the spot. Whenever I try to speak someone, I try to speak with someone. इस तरह से आप बोल सकते हैं। Over and over again, that means कि आप कह सकते हैं बार बार। जब भी आप बोलते हैं कि बार बार का मतलब अगेन एंड अगेन, वहां पर आप इसका प्रयोग करते हैं। बार बार अंग्रेजी बोलो तभी आप अंग्रेजी बोलना सीख सकते हो, फ्लुएंटली बोल सकते हो। तो सेंटेंस बोलते हैं अंग्रेजी में कि speak English over and over again. इस तरीके से मैं यह बार बार खाना चाहता हूँ, मैं यह बार बार खाना चाहता हूँ, तो सेंटेंस बनेगा I want to eat this, मैं यह खाना चाहता हूँ, ओवर एंड ओवर अगेन, बार बार खाना चाहता हूँ। वे लोग बार बार खेलना चाहते हैं, they want to play over and over again. इस तरीके से आप सेंटेंस बना सकते हैं कई सारे। अगला शब्द है पुट ऑन, और इसका मतलब है पहनना। जब भी आप कोई चीज वेयर करने की बात करते हैं वहां पर आप इसका प्रयोग करते हैं। इसे बोलते हैं कपड़े पहनो, तो आप बोल सकते हैं put on the clothes. Put on का मतलब पहनना और क्लोथ्स मीन्स कपड़े। मैं अपने कपड़े पहन रहा हूँ, I am putting on my clothes. तो ऐसे ही सेंटेंस बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वो जूते पहन रहा है, he is putting on clothes. तो ऐसे ही सेंटेंस आप बना सकते हैं पुट ऑन की मदद से। अगला शब्द है फॉर अ वाइल, और इसका मतलब है थोड़ी देर के लिए। जब भी आप बोलते हैं थोड़ी देर के लिए तो आप प्रयोग कर सकते हैं फॉर अ वाइल। इससे थोड़ी देर के लिए मैं आश्चर्यचकित हो गया, तो सेंटेंस बनाते हैं फॉर अ वाइल, थोड़ी देर के लिए, आई गॉट शॉक्ड, मैं आश्चर्यचकित हो गया। इस तरीके से थोड़ी देर के लिए वो खेलना चाहता है, ही वांट्स टू प्ले, वो खेलना चाहता है, फॉर अ वाइल, थोड़ी देर के लिए। थोड़ी देर के लिए मेरा इंतजार करो, तो आप बोल सकते हैं for a while wait for me. For a while, थोड़ी देर के लिए, वेट फॉर मी, मेरा इंतजार करो। इस तरीके से। शुड हैव, शुड हैव का मतलब है कोई काम करना चाहिए था। जैसे बोल सकते हैं कि उसने अपना काम पूरा, उससे अपना काम पूरा कर लेना चाहिए था, तो बोल सकते हैं he should have completed his work. इस तरीके से रवि को नाश्ता कर लेना चाहिए था, Ravi should have taken breakfast. तो कोई काम कर लेना चाहिए था पास्ट में, तो शुड हैव के साथ we three लगा सकते हैं।
तुम्हें छाता लेना चाहिए था। You should have taken an umbrella. You should have taken an umbrella, तुम्हें छाता लेना चाहिए था। तो ऐसे ही सेंटेंस बनाते हैं। अगला वर्ड है इनस्टीड ऑफ, और इसका मतलब है के बजाय, जिससे बोलते हैं कि उसने कड़ी मेहनत करने के बजाय अपना समय बर्बाद किया। समय बर्बाद किया किसके बजाय? कड़ी मेहनत करने के बजाय। अगर वो कड़ी मेहनत करता तो उसके पास एक अच्छी नौकरी होती, एक अच्छा स्किल होता। इस तरह से आप बोल सकते हैं। He wasted his time instead of working hard. He wasted his time मतलब उसने अपना समय बर्बाद किया, instead of working hard, कड़ी मेहनत करने के बजाय। इस तरह से बोल सकते हैं। वो सोने के बजाय मोबाइल चला रहा है, तो सेंटेंस बोल सकते हैं he is using a mobile instead of sleeping. तो सेंटेंस काफी आसान है जो कि आप इस तरीके से समझ सकते हैं। मैं बाइक के बजाय लैपटॉप लेना चाहता हूँ। I want to take a laptop, मैं लैपटॉप लेना चाहता हूँ इनस्टीड ऑफ अ बाइक, एक बाइक के बजाय, बाइक लेने के बजाय, इससे बोल सकते हैं। वुड हैव और वुड हैव का मतलब है कोई काम कर चुका होता, जैसे subject would have plus V three plus subject होगा। वो अंग्रेजी सीख चुका होता, तो सेंटेंस बनाते हैं कि he would have learned English, कोई काम कर चुका होता तो वुड हैव के साथ वी थ्री लगा सकते हैं। प्रिया खाना पका चुकी होती तो Priya would have cooked food, कोई काम कर चुका होता, कर चुकी होती, कर चुके होते। आकाश अभी तक पत्र लिख चुका होता, Akash would have written a letter till now. तो ऐसे ही सेंटेंस आप बना सकते हैं। अगला वर्ड है हैव बीन, जो बताता है कि कोई काम किसी टाइम से कर रहा है। इसका स्ट्रक्चर होगा subject have been plus V four plus subject, और इसके बाद सिंस से फोर लगाएंगे फिर टाइम आएगा। इन दोनों का मतलब होगा सिंस और फोर का से का। जैसे हम लोग दो घंटे से मैच खेल रहे हैं, तो सेंटेंस बनाते हैं we have been playing the match for two hours. इस तरीके से मैं नौ बजे से यहाँ काम कर रहा हूँ, तो सेंटेंस बनाते हैं I have been working here since nine o'clock. तो काफी आसान है जो कि आप इस तरीके से सेंटेंसेस बना सकते हैं। प्रिया चार सालों से गाना गा रही है, तो सेंटेंस बनाएंगे Priya has been singing a song for four years. तो इसे सेंटेंस आप कई सारे इसी तरीके से बना सकते हैं। नेक्स्ट टू, इसका मतलब है के बगल में, जैसे कि अमन मेरे बगल में खड़ा था, तो सेंटेंस बनाते हैं Aman was standing next to me. काफी आसान है। प्रिया अपने दोस्त के बगल में सो रही है, Priya is sleeping next to her friend. तो यहाँ पर कोई भी काम किसी के बगल में कर रहा है तो वहां पर आप नेक्स्ट टू का प्रयोग कर सकते हैं। मेरे बगल में कोई नहीं है तो बोलेंगे देयर इज नो वन, कोई नहीं है, नेक्स्ट टू मी मेरे बगल में। तो ऐसे ही सेंटेंसेस आप बना सकते हैं। So guys, thanks for watching, that's all for today.